bissmillaharehmanarraheem. अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन पकौड़े। चिकन पकौड़ों के लिए मैंने चिकन ली है बोनलेस डेढ़ पाउंड। मसालों में मैंने लिया है भुना ज़ीरा कुटा हुआ वन टीस्पून, भुना धनिया कुटा हुआ वन टीस्पून, कड़ी पत्ता पाउडर हाफ़ टी स्पून। मेरे चैनल पे आपको इसकी रेसिपी मिल जाएगी। हाफ़ टी स्पून chilli फ्लेक्स, पिसी लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून, काली मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून, खटाई पाउडर हाफ़ टी स्पून, नमक हाफ़ टी स्पून। इन सब चीज़ों को हम पहले चिकन में ऐड कर देंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट वन टीस्पून। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। वन टेबल स्पून लिया मैंने कॉर्नफ्लावर या कॉर्न स्टार्च, वन टेबल स्पून मैदा और वन टेबल स्पून बेसन है। तीनों पाउडरों को इसमें डालकर और एक अंडा हम इसमें डालकर दोबारा से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आप इसको मैरिनेट करने के लिए रख दें एक घंटे के लिए। फूड कलर ऑरेंज में डाल रही हूँ वन एट टीस्पून। जब चिकन मैरिनेट हो जाएगी तो हम इसको तलेंगे। एक कढ़ाई में तेल अच्छी तरह से गर्म कर लें। चिकन की बोटियों को छोटा-छोटा कटवाना है, उससे ये होता है पकौड़े जल्दी बनते हैं और अच्छे बनते हैं, अंदर से कच्चे नहीं रहते। फाइव मिनट्स रखें आप टोटल टाइम, ढाई ढाई मिनट ईच साइड आपको तलनी है। ओवर कुक नहीं करना है, उससे चिकन जो है सख्त हो जाती है। थोड़ा सा फ्रेश कड़ी पत्ता डालेंगे इसमें तलते में और हरी मिर्चों को, उससे तेल में और चिकन में अच्छी खुशबू आ जाती है हरी मिर्चों की और कड़ी पत्ते की। थोड़ी सी हरी मिर्च और कड़ी पत्ते को मैंने रखा है गार्निश के लिए। अब हम चिकन को निकालेंगे एक जाली के ऊपर ताकि इसका सारा तेल निकल जाए।
इस तरह से सारा तेल ट्रे में आ गया है। अब इसको हम डिश आउट करेंगे। चिकन को मैंने डिश आउट कर लिया है। अब एक चिकन के पीस को मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी। बहुत सॉफ्ट और जूसी चिकन बनती है ये। बच्चों को बहुत पसंद आती है, स्नैक है, बहुत मज़ेदार पकौड़े हैं। बनाकर ज़रूर देखिएगा। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.